Hello friends, E C I U P channel का बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि हम लोग कमिटेड हैं, हम आपको पर डे कोई ना कोई lucknow university की अपडेट प्रोवाइड करते रहते हैं। उसी क्रम में हमारा आज का नया वीडियो होने वाला है, क्योंकि अभी हमने थोड़ी देर पहले लगभग वीडियो एक बनाया था, उस पर हमने आपको डिटेल वीडियो बताई थी, डिटेल चर्चा की थी एग्ज़ाम से रिलेटेड थोड़ी सी। और अगर आपको जानना तो कमेंट कर दीजिएगा, हम और डिटेल वीडियो लेकर आ जाएंगे। तो उसमें कमेंट आया था कि सर जो बीए होता है उसमें एवरेज राइटिंग ऐसे करते हैं हम लोग, उसमें एवरेज पैंसठ से सत्तर परसेंट तक आता है। अब उसमें नंबर हम कैसे अच्छे ला सकते हैं, क्या किया जाए, कैसे अपनी मार्किंग को हम सुधार सकते हैं, उसके बारे में हम डिटेल चर्चा करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिएगा। और चैनल को जितना सपोर्ट हो उतना सपोर्ट करिए, ताकि lucknow university की पर डे हम आपको कोई ना कोई अपडेट देते रहें ऑफिशियल चैनल से बहुत ज़्यादा। सबसे पहले चलिए हम बात करते हैं बिना टाइम गंवाए कि ऐसे राइटिंग में नंबर कैसे लाएं। देखिए, हमने आपको पहले ही बताया है lu में दो सेमेस्टर एग्ज़ाम होते हैं। जो इवन सेमेस्टर होता है वो आपका सब्जेक्टिव टाइप होता है, जो ऑड सेमेस्टर होता है वो आपका ऑब्जेक्टिव टाइप होता है। सब्जेक्टिव टाइप में आपको लिखना होता है, ऑब्जेक्टिव टाइप में टिक लगानी होती है। देखिए मैं फिर बता रहा हूँ, चाहे आप किसी भी यूनिवर्सिटी का देख लीजिए, ऑब्जेक्टिव जो टाइप होता है, आप अगर नंबर बनाना चाहते हैं तो उसी में आपके नंबर बन सकते हैं, क्योंकि उसमें आपकी राइटिंग किसी भी तरह हो, आपने कुछ, क्योंकि वहाँ पे टिक लगाना मायने रखता है। सही है तो पूरे नंबर मिलेंगे और गलत है तो पूरे नंबर कटेंगे। तो वहाँ पे अगर आपने अच्छे से पढ़ा है तो ऑब्जेक्टिव टाइप में आप अच्छे नंबर ला सकते हैं। फिर सुन लीजिए, ऑब्जेक्टिव टाइप में आप अच्छे नंबर ला सकते हैं क्योंकि उसी में नंबर बन ही सकते हैं। अगर आप सोचें सब्जेक्टिव में नंबर बन जाए तो lu कभी भी सब्जेक्टिव में, कोई भी यूनिवर्सिटी में lu की बात नहीं करते हैं, सब्जेक्टिव में नंबर बहुत कम बनते हैं, क्योंकि वो एग्जामिनर के ऊपर डिपेंड करता है कि वो आपको इसमें नंबर देगा या नहीं। वो कुछ भी सोच समझ के काट लेगा नंबर, तो उसमें नंबर क-, नंबर देना वो एग्जामिनर के मूड के ऊपर डिपेंड करता है कि उसका मूड कैसा है। लेकिन जो ऑब्जेक्टिव टाइप है वो आपकी कंप्यूटर से कॉपी चेक होती है, उसमें अगर आपका सही है तो आपके पूरे नंबर मिलेंगे। अगर आप अच्छे परसेंटेज बनाना चाहते हैं, चाहे बीए हो, बीएससी हो, बीकॉम हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, कोई भी आपका कोर्स हो, किसी भी सब्जेक्ट की बात हम कर रहे हैं, तो आप तो बढ़िया हो गए सेमेस्टर सिस्टम में कि आप कम से कम ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर में अच्छे नंबर बना सकते हैं। लेकिन जब पहले ईयरली सिस्टम था तब तो बहुत लड़कों के नंबर कम आते थे, बहुत लोगों के नंबर कम आते थे, चाहे जितना पढ़ के जाएं नंबर कम ही आते थे। अब उस पर आप या तो आर्टिकल लगे कॉपी देखें, क्योंकि देखिए हम फिर बता रहे हैं सब्जेक्टिव टाइप में हम लिखेंगे, वो लिखने का काट रखते हैं अपने पास कि ऐसा नहीं लिखा वैसा नहीं लिखा, तो वो मूड के ऊपर डिपेंड करता है। उसमें नंबर कम ही मिलते हैं, चाहे कोई भी यूनिवर्सिटी हो या किसी भी रिटन एग्जाम में, चाहे आप किसी चीज़ का एग्ज़ाम दे रहे हो, सब्जेक्टिव में।
नंबर ऐसे ऑब्जेक्टिव में आपके पूरे नंबर मिलेंगे। तो आप राइटिंग में नंबर बहुत अगर अच्छे और डिटेल में लिखेंगे, बढ़िया से लिखेंगे, सही से एक्सप्लेन नंबर मिल सकते हैं। लेकिन फिर वही बात, मूड आ जाता है। अगर मूड अच्छा हुआ तो आपके नंबर भी अच्छे आ जाएंगे। लेकिन आप ये समझ के चलिए ऑब्जेक्टिव में आप अच्छे नंबर ला सकते हैं और परसेंटेज को और बेटर कर सकते हैं, क्योंकि परसेंटेज बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये रहा हमारा आज का वीडियो। I hope मैंने आपके डाउट को क्लियर कर दिया होगा। और अगर आपको डिटेल में जानना हो तो आप कमेंट कर दीजिएगा, हम आपको एग्ज़ाम पेपर भी दिखाएंगे, सभी के एग्ज़ाम पेपर भी हमारे पास हैं, हम वो भी आपको दिखाएंगे, बीए के, बीएससी के भी। और अगर आपको जो ईयरली सिस्टम में होता है बीए बीएससी के एग्ज़ाम पेपर भी आपको दिखाया जाएगा। और आपको हम ये भी दिखाएंगे कि कैसे आप नंबर ला सकते हैं, किस किस कोर्स के बेटर नंबर हैं या किस में आप और अच्छा स्कोर कर सकते हैं और कैसे आप अच्छे नंबर ला सकते हैं। या कोई अगर आपका पॉइंट, कोई सब्जेक्ट में कोई भी पॉइंट वीक हो या आप किसी सब्जेक्ट में वीक हो तो आप हमसे कमेंट करें, हम आपको, आप, हम आपको उसके ऊपर वीडियो बना के देंगे। तो अगर आपको और कोई जानकारी चाहिए पेपर से रिलेटेड तो हम पेपर भी आपको एक वीडियो लाएंगे जिसमें आपको सभी पेपर दिखाए जाएंगे। बस चैनल को सपोर्ट करते रहिए, वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।